नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। मेरा नाम है sam munde. आज हम बात करेंगे यहाँ पे GUJARAT STATE FERTILIZERS AND CHEMICALS LIMITED के बारे में हम आज बात करेंगे। यहाँ पे ये स्टॉक हमारे सिस्टम को फॉलो कर रहा है, तो इसके हिसाब से हम आज आपको बताने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या-क्या देखने वाले हैं हम। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हैं, इसका सिंबॉलिक नेम देख सकते हैं, इसकी लिस्टिंग डेट देख सकते हैं, छः सितंबर उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी। ये फर्टिलाइजर में आता है। इसका पी देख सकते हैं, इसका सेक्टर का पी देख सकते हैं, nifty 500 में ये आता है। तो इसके बाद थोड़ा सा नीचे चलेंगे, तो नीचे चलने के बाद थोड़ा सा इसके इंट्राडे का हाई भी देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका इंट्राडे का हा जो लो है वो 126 है और उसका हाई जो है वो 131 है। उसका जो, जो एक साल का लो है वो 75 है, वो गया था सात फरवरी, सत्रह फरवरी 2021 को। और उसका जो हाई है वो लगभग 150 है, वो गया था अक्टूबर, 6 अक्टूबर 2021 को गया था। तो ये तो हो गया यहाँ पे। उसके बाद हम चलेंगे उसके थोड़े से फंडामेंटल के बारे में देखने के लिए कि कैसा आपको लगता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हम रिव्यू के बारे में बात करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे जो कि आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो पूरा ये देखेंगे कि कैसे कैसे आपको यहाँ पे मिलता है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें कितना यहाँ पे रिव्यू हो गया उसका। तो यहाँ पे देख सकते हैं 2019 में सबसे ज़्यादा हो गया, उसके बाद एवरेज चला गया, यानी उसके थोड़ा सा नीचे गया, उसके जो 2021 में उससे थोड़ा सा नीचे चला गया। सबसे अच्छा बढ़िया से उनका साल था वो था 2019 था। <clears throat> तो चलिए यहाँ पे नेट प्रॉफिट के बारे में बात करते हैं। उसको नेट प्रॉफिट कितना हो गया आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये लगभग 2017 में हो गया था, यहाँ पे 2018 में, 2019 में, 2020 में और 2000 यहाँ पे 21 में। तो लगभग यहाँ पे 19 उनका साल सबसे बढ़िया था। तो ईपीसी देख सकते हैं इसके बारे में। तो ईपीसी के बारे में बात करें तो इसका ईपीसी भी लगभग यहाँ पे अच्छा गया है 2021 में। तो बीवीपी से देखते हैं वो भी लगभग मिला जुला सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आर ई देख सकते हैं उसका, आर ई देख सकते हैं, इसमें थोड़ा सा मुझे इम्प्रूवमेंट लग रहा है कि गया। डेट ऑफ इक्विटी देख सकते हैं, ये सबसे मेरे ख्याल से अच्छा है। उनका 2019 में यहाँ पे कम था तो वो यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे तो कुछ ही नहीं। अच्छा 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 बताएँगे हम, अच्छा है मेरे ख्याल से। तो चलिए यहाँ पे टेक्निकल चार्ट के ऊपर चलते हैं, नहीं क्या। तो टेक्निकल चार्ट का चार्ट हमने ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सिस्टम को यहाँ से फॉलो कर रहा है। अच्छा खासा ग्रीन कैंडल मिला, थोड़ा सा ये 19-20 का ट्रेड लग रहा है, लेकिन ट्रेड अच्छा है, सपोर्ट अच्छा है। ये यहाँ पे ऐसा राइजिंग हो गया है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सपोर्ट मिला तो यहाँ पे गया, थोड़ा सा नीचे आ रहा है। अब ये डिप आपको पकड़ना चाहिए और उस, इसके बारे में अच्छी खासी चल सकते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सिस्टम ने फॉलो किया, यहाँ से ये ऊपर चला गया। ये मेरे ख्याल से उनका हाई था, सबसे ईयरली का हाई था। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा बिग फॉल आया, यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा था, लेकिन फॉल आने के बाद ये पूरा नीचे गया और ये साइडवेज हो गया, फिर वेरिश चला गया। तो यहाँ पे एक, एक यहाँ पे एक ट्रेड मिला, वो अच्छा सफल रहा ट्रेड। यहाँ पे मिला, ये भी सफल रहा ट्रेड। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये साइडवेज था, इसके बाद वेरिश चला गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे सपोर्ट मिला, ये ऊपर चला गया, यहाँ पे सपोर्ट मिला, ये ऊपर चला गया, नहीं क्या। लेकिन अगर हमने इस पे लिया होता या इस पे, इस पे लिया होता तो हमारा लगभग स्टॉप लॉस होने के चांसेस कम थे, लेकिन यहाँ पे स्टॉप लॉस होने के चांसेस कम ही थे। हाँ, यहाँ पे लिया है, ये भी ऊपर चला गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर ट्रेड में आपको यहाँ पे सिर्फ ये ट्रेड जो है इसमें स्टॉप लॉस होगा। यहाँ पे हमें नीचे थोड़ा सा आना पड़ा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये भी अच्छा खासा ट्रेड हमें मिला। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे अच्छा खासा ये साइडवेज चल रहा, हम ये यहाँ पे ट्रेड था, यहाँ पे भी ट्रेड था, लेकिन यहाँ पे इसका ट्रेड हम यहाँ पे लेते, यहाँ पे सपोर्ट मिलने के बाद यहाँ पे लेते। इसका यह बिग फॉल आया था, बिग फॉल आने के बाद हम ग्रीन कैंडल का इंतज़ार किया, इंतज़ार करने के बाद इस कैंडल पे या फिर इस कैंडल पे हम ट्रेड को ले लेते। यहाँ पे नहीं लेने की कोशिश करते, क्योंकि इतना बड़ा बिग फॉल आने के बाद, इतने बड़े कैंडल जो रेड कैंडल है वो आने के बाद हम थोड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट ही करते। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग अलग यहाँ पे साइड वेज चल रहा था, यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं बन रहा था। अच्छा खासा अगर पिछला चार्ट हमने देखा उसका थोड़ा सा, तो जहाँ जहाँ सपोर्ट मिला है वहाँ वहाँ ट्रेड ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है। तो इस बारे में हम बात कर रहे थे। अगर इसका सपोर्ट जोन और राइजिंग जोन देखे तो मेरे ख्याल से अभी मुझे यही लग रहा है कि इसका हम ये सपोर्ट जोन बना सकते हैं, यानी 120 का बना सकते हैं। और इसके जो कैंडल है इसके ऊपर का जो है इसके लगभग ये पैंतीस के ऊपर है, इसका हम ये बना सकते हैं एक सपोर्ट जोन और एक राइजिंग जोन बना सकते हैं, नहीं क्या ये बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा स्टॉप लॉस के बारे में बात करते हैं। स्टॉप लॉस हमारा रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे एंट्री हम यहाँ पे लेंगे 130 पे, ऊपर नीचे 2-3 रुपए कर सकते हैं आपके हिसाब से। टारगेट हमारा एक सौ अड़तालीस रुपये होगा, सॉरी थर्टी एट रुपीज़ होगा, वो भी हम ऊपर नीचे कर सकते हैं आपके हिसाब से। और यहाँ पे 126 स्टॉप लॉस रखेंगे, इसके ऊपर नीचे कर सकते हैं। जब आप एंट्री के एक रुपये जब कम या ज़्यादा करें तो यह स्टॉप लॉस और टारगेट भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हर ट्रेड में आप, आपको स्टॉप लॉस, टारगेट और एंट्री यहाँ पे सोच समझ के लेनी है और स्टॉप लॉस और टारगेट आपको सेट करके ही ट्रेड करने का है। ये हम बताने की आपको बार बार कोशिश करते हैं, हर वीडियो में हम वही बताने की कोशिश करते हैं। तो ये जो ट्रेड है ये ट्रेड मेरे ख्याल से अच्छा है, तो थोड़ा सा है, थोड़ा सा 19-20 का अंतर है इसमें, लेकिन ये जो ट्रेड है आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा तो अच्छा बन चुका है आपके लिए।
तो हम यही रिक्वायर यहाँ पे बताने की कोशिश करेंगे जहाँ जहाँ सिस्टम ने फॉलो किया है उसी प्रकार से सिस्टम ने उससे यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर भी चल जाने की कोशिश की है। तो ये राइजिंग है, बुलिश है, यहाँ पे बुलिश मार्केट का ये स्टॉक हम कह सकते हैं, बेरिश मार्केट का नहीं, या फिर हम इसे बाने बताने की कोशिश करते हैं। तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताने की कोशिश करिए कि आपको यहाँ पे राइजिंग ट्रेड दिखाने या फिर बेरिश ट्रेड दिखाने के है। हम वो दोनों भी हम आपको अगर आपके कमेंट आई तो हम वो भी बताने की कोशिश करेंगे। दोनों में पैसा बनता है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे बुलिश ट्रेड में अच्छा खासा यहाँ पे पैसा बनने में कोई आम यहाँ पे ट्रेडर को दिक्कत नहीं होती। अगर आपको यहाँ पे बेरिश ट्रेड में भी आपको पैसा बनता है, लेकिन थोड़ा सा उसे थोड़ा सा यहाँ पे सतर्क रहकर बनाना चाहिए। तो बस आज के वीडियो में इतना ही।